हेलो दोस्तों, आप सभी को Uma Ki Rasoi में स्वागत है फ्रेंड। आज बनाएंगे हम सूजी से बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता और जल्दी से बन भी जाता है। चलो दोस्तों बनाना शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, एक कटोरी भर के लेंगे हम सूजी। सूजी में डालेंगे हम पानी और पानी थोड़ा सा गुनगुना होना चाहिए दोस्तों। फिर पानी डालने के बाद सूजी और पानी को मिक्स कर लेते हैं इस तरीके से। गर्म पानी से ये होता है दोस्तों, सूजी हमारी बहुत जल्दी से फूल जाती है, एकदम दानेदार फूल के तैयार होती है। अब इसको रख देते हैं हम साइड में। गैस पे रखेंगे फ्राई पैन, उसमें डाल दिया हमने ऑयल। ऑयल गर्म हो जाएगा तो आधा चम्मच डालेंगे खड़ा धनिया। खड़ा धनिया डालने के बाद क्या करेंगे, ये लिए मैंने दो से तीन लहसुन की कलियाँ, इनको छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर मैं भून लेती हूँ। भूनने के बाद क्या करूँगी दोस्तों, ये लिया मैंने दो हरी मिर्च जिसको मैंने बारीक काट लिया है। हरी मिर्च को भी मुझे भून लेना है। ये दोस्तों ये नाश्ता बहुत चटपटा सा और बहुत स्वादिष्ट बन के तैयार होता है। हरी मिर्च को भूनने के बाद क्या करेंगे, एक लिया है मैंने मीडियम साइज़ का प्याज जिसको मैंने बारीक काट लिया है। काटने के बाद प्याज को भी हमें एक से दो मिनट तक भून लेना है। प्याज भून जाएगा तो एक टमाटर लिया जिसका मैंने बीज अलग निकाल लिया है और उसको बारीक काट के और फिर इसमें भून लूँगी। और प्याज को और ये टमाटर को जल्दी पकाने के लिए हम डालेंगे इसमें नमक। नमक से क्या है, हमारा प्याज और टमाटर बहुत जल्दी पक जाता है। फिर डाल देंगे इसमें मैगी मसाला एक पाउच भर के। और मैगी मसाला डालने के बाद इन सारी चीज़ों को बढ़िया से हमें मिक्स कर देना है। मिक्स करने के बाद इसको हम दो मिनट तक पकाएंगे इस तरीके से लगातार चलाते हुए। अब ये लिया मैंने पनीर, पनीर को कद्दूकस कर लिया है दोस्तों। अब इसमें मैं डाल दूँगी पनीर। आप चाहो तो अगर पनीर नहीं है तो आप उबले हुए नींबू सॉरी उबले हुए आलू का भी इस्तेमाल इसमें कर सकते हो, उससे भी बहुत अच्छा नाश्ता बनके तैयार हो जाता है। अब मैंने पनीर को इसमें डालकर बढ़िया से इसको पका लिया है। पनीर की भुजिया बनके हो गई है रेडी। तो इसमें लास्ट में डालेंगे धनिया पत्ता। धनिया पत्ता को भी मिक्स कर देना है और गैस को कर देंगे बंद और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। तब तक हमारी सूजी फूल के हो गई एकदम रेडी। देखो कितने दानेदार फूल गई है। अब एक मिक्सी का जार लेंगे और सारी सूजी को इसमें ट्रांसफ़र कर देते हैं। और सूजी को डालने के बाद दोस्तों ढक्कन लगा के और इसका इस तरीके का पतला सा घोल बना के हमें तैयार कर लेना है। बिल्कुल बारीक पीस लेना है इसको, सूजी को। फिर इसमें मैं डालूंगी स्वाद अनुसार नमक और आधा चम्मच के करीब डालूंगी लाल मिर्ची पाउडर और फिर डाल दूंगी मैं इसमें धनिया पत्ता। धनिया पत्ता डालने के बाद क्या करेंगे दोस्तों, इसको बढ़िया से हमें मिला लेना है। ये देखो बहुत अच्छा सा सूजी का बैटर बन के तैयार हो जाता है।
देखने में कितना अच्छा लग रहा है और इससे बहुत टेस्टी सा नाश्ता बनके तैयार होगा। दोस्तों, ये मैंने बढ़िया से मिक्स कर लिया है। अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे रखा मैंने फ्राई पैन। फ्राई पैन में बिल्कुल ऑयल नहीं डाला है और इसमें एक चम्मच भर के मैं डालूँगी बैटर। जो सूजी का मैंने गोल बना के तैयार किया था वो एक भर के डालूँगी और इस तरीके से इसको गोल जैसा हम फैला देंगे। एक ही चम्मच भर के डाला है और क्या करेंगे, इसको हम सिर्फ पाँच मिनट तक ढक के पकाएंगे। पाँच मिनट में बहुत अच्छा सा बन के तैयार हो जाता है। अब जो हमने जो पनीर का पनीर की भुजिया बना के रखी थी, एक चम्मच से डालेंगे और इस तरीके से इस पर लगा देंगे और इसको इस तरीके से फोल्ड कर देंगे। अब इसको बढ़िया से हमें कुरकुरा सा सेकना होता है, तो एक तरफ से तो सिक गया है तो दूसरी तरफ से भी मैं इसी तरीके से ढक के सेक लूँगी। तो उससे क्या होगा, बहुत ही अच्छा सा सिक जाएगा और बिल्कुल ऑयल में नहीं है दोस्तों। जो कम ऑयल खाना पसंद करते हैं उसके लिए ये नाश्ता बहुत अच्छा है, वो फटाफट से बन भी जाता है। एक तो मैंने बना के निकाल लिया, मैं दूसरा भी आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ। इस तरीके से मैंने इसको फैला दिया, फिर इसको ढक के दो मिनट तक पकाएंगे। दो मिनट के बाद क्या करेंगे, इसको खोल लेंगे ढक्कन को और फिर से क्या करेंगे, जो हमने पनीर की भुजिया बना के रखी थी उसको डाल देंगे और डालने के बाद क्या करेंगे, इसको इस तरीके से फोल्ड कर देंगे। इस तरीके से फोल्ड कर देंगे और ये बहुत ही जल्दी नाश्ता बन जाता है, टाइम बिल्कुल नहीं लगता। ये मैंने फोल्ड कर दिया है। अगर आपको थोड़ा सा ऑयल खाना पसंद है तो आप लोग इस टाइम में ऑयल भी लगा सकते हो। अगर नहीं खाना पसंद तो आप इस तरीके से सब नाश्ते को बना के तैयार कर लेते हो। मैंने कोई ऑयल नहीं डाला है, बगैर ऑयल के ये नाश्ता बन के तैयार हो जाता है और बहुत ही स्वादिष्ट लगता है खाने में। हम क्या करते हैं, बच्चों के टिफ़िन में रख सकते हो, सुबह के नाश्ते में बना के खा सकते हो या छोटी मोटी भूख हो तब भी ये नाश्ता बना के खा सकते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। अब ये मैंने पूरे नाश्ते बना के तैयार कर लिए। अब दोस्तों मैं आप सभी को काट के दिखा रही हूँ। दोस्तों मैं आप सभी को याद दिला दूँ, आज की आप सभी को मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर आप सभी को मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ नीचे लाइक का बटन है, आप लोग लाइक करना। अगर मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और आप लोग मुझे ज़रूर बताना कभी आप लोगों ने भी इस तरीके की बना के खाई है।